Press the bell icon on the YouTube app and never miss
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और एक इंपॉर्टेंट वीडियो में आप देखेंगे कि जहां एक तरफ भारत के गणतंत्र दिवस पे फ्रांस के प्रेसिडेंट मैक्रों आ रहे हैं, जहां पे भारत फ्रांस से और सारे राफेल जहाज खरीदने वाला है, और दूसरी ओर अमेरिका के बाहर दुनिया का सबसे बड़ा बोइंग जहाजों का ऑफिस भारत के बेंगलुरु में बनने जा रहा है, जिसे देख के पाकिस्तानियों की नींद उड़ गई है। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट साजिद तारड़ साहब के जबरदस्त एनालिसिस और उनके व्यूज। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
आ रहे हैं, सुना है भारत और राफेल खरीद ले, लेकिन तारड़ साहब how do you see this, ये जो बोइंग फैसिलिटी जो इंडिया के अंदर जिसका नरेंद्र मोदी ने कल इफ्तिताह किया बेंगलुरु में?
मैं समझ शुरू तो मैं इस पे करना चाहूंगा, हमारे साथ पाकिस्तान के साथ बड़ी सख्त ज्यादती हुई है। अ, काकड़ साहब गए थे डेवोस में बिजनेस लेने, लेकिन बोइंग चला गया इंडिया में। कोई सब देखे तो ज्यादती है। जिस तरह हमारे अ, फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि चंद्रयान हमने भेजना था, चला चला इंडिया का गया है, पता नहीं बिजनेस हम इलाके में ढूंढते फिरते हैं, वो इंडिया वाले बिजनेस ले जाते हैं। ये ज्यादती है, मैं कहता हूँ ये मैं ये भाई ये खुला तजाद मैं कहूंगा, इसको खुला तजाद है। चीमा साहब, दूसरा ये है जो मेरे इस पे कमेंट्स हैं वो ये हैं कि जाहिर है बोइंग अब भारत में बनेगा, उसकी वजह ये अमेरिकन तो काम करने से जवाब दे गए, वो तो कहते हैं हम नहीं काम करेंगे। वो तो बिल्कुल इस वक्त देखा अमेरिका शट डाउन पड़ा है अमेरिका, अमेरिका के अंदर। जिस तरह मैंने आपको एक अर्ज की थी कि इलान मस्क ने आज से तकरीबन छह महीने सात महीने पहले कहा था कि अमेरिकन जो है वो काम पे ना आने के लिए एक्सक्यूजेस ढूंढते हैं। जिस तरह वर्क फ्रॉम होम है, फेडरल गवर्नमेंट आज भी लोग घरों से काम कर रहे हैं, जो जिसको कहा जा सकता है कि काम ना करना। और चाइना में उनके प्लांट जो है वो छह दिन लोग काम करते हैं, नौ घंटे काम करते हैं। बल्कि इलान मस्क ने कहा था कि मेरे जो प्लांट चाइना में है चौबीस घंटे चल रहे हैं। तो अब दुनिया मैन्युफैक्चर करेगी, अमेरिका तो अब यहाँ पे सिर्फ मरवाना पिएगा और दुनिया चलाएगी इनको। और वो देखें कितना अरसा चलते हैं, चलने वाले हालात नहीं है। मैं मुसलसल देख रहा हूं, कल मैंने कल प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने स्पीच की थी कि यहाँ पे कभी भी अब अमेरिकन किसी एयरपोर्ट पर फ्लाइट टाइम पर नहीं जाते। फ्लाइटें एक एवरेज हो चुकी है कि दो दो घंटे डिले होती होगी। बल्कि यहां तक सोचा जा रहा है कि जानबूझ के इस वक्त जो वो बूटा सिंह हमारे जो फर्स्ट ओपनली गे जो हमारे मिनिस्टर हैं, बल्कि प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं, डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के वो इंचार्ज हैं और वो सख्त तरीन लिबरल हैं। वो कहते हैं कि हम एयरपोर्टों को ठीक इसलिए नहीं करना चाहते, हम लोगों को इनको ट्रेनों की तरफ लेके जाना चाहते हैं। वो कहते हैं हमने तैयारे बंद कर देने चाहिए फ्यूचर में। तो जाहिर है जब बोइंग के ये हालात होंगे यहाँ पे, जिस तरह आपने खुद फरमाया, मैंने अगले दिन जो लिस्ट आई है कि दुनिया में तैयारों की सबसे ज्यादा नंबर किसका, सबसे पहले इंडिगो जो कि इंडिया की एयरलाइन है, सबसे पहला नंबर उनका था। अमेरिका में कोई कोई इस वक्त तैयारा नया नहीं खरीदा जा रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, और उड़ते जो तैयारे हैं उनके दरवाजे खुल रहे हैं। आपने देखा होगा कि अगले दिन, पिछले आज से कोई हफ्ता दस दिन पहले अलास्का में अलास्का एयरलाइन का तैयारा उड़ रहा था, उस, उसका दरवाजा खुल गया, बच्चे की शर्ट भी उड़ गई उसमें। बल्कि मैंने उस पर ट्वीट किया था कि आज अमेरिका भी बिल्कुल इस तरह ही है, उसका दरवाजा खुल चुका है और अवाम के कपड़े उतर रहे हैं, उड़ रहे हैं। तो बिल्कुल ये बोइंग बहुत बड़ा, मैं समझता हूँ मुबारकबाद देनी चाहिए भारत को कि उन्होंने ऐसी एनवायरनमेंट क्रिएट की है भारत के अंदर कि ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो अट्रैक्ट हो पहले। और ये एक दिन में नहीं हुआ। ये मैं ये, ये सुनने वालों के कानों में से ये निकालना चाहता हूं कि इट्स अ प्रोसेस होता है। You have to create an environment जिसमें सबसे ज्यादा जरूरी लॉ एंड ऑर्डर होता है। को, कोई भी फॉरेन इन्वेस्टर कारोबार ऐसी जगह पे नहीं करता जहां पे पुलिस ही उसके गले पड़ जाए, जहां जज ही उन पे उनसे भत्ता मांगना शुरू कर दे। ऐसी जगहों पे कारोबार नहीं होता। और ये मैं ये आज से भारत में नहीं हो रहा, पहले भारत ने प्रूव किया था अपने आप को दुनिया की फार्मेसी। इस वक्त मैं जो भी दवाई अमेरिका में लेता हूं उसके ऊपर मेड इन इंडिया लिखा होता है, चैलेंज मैं करता हूं। और ये एक दिन में नहीं हुआ ये, बल्कि ये मोदी साहब ने इसको इंक्रीज किया होगा, लेकिन प्रोसेस जो है पहले जो पिछले प्राइम मिनिस्टर्स थे उन्होंने शुरू कर दिया था पिछले। ये मैं समझता हूं कि भारत की तरक्की में तकरीबन पिछले 20 या 25 साल आप कह सकते हैं कि उनकी ये एफर्ट थी। एफर्ट तो बहुत पुरानी है, बुनियादें तो उन्होंने रख दी जब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी बना दिया था, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जब बना दिया था उन्होंने, बुनियादें तो शुरू हो चुकी थी उस वक्त ही, लेकिन आज उसका फ्रूट सामने आ रहा है। मैंने शायद आपको कहा था कि मैं I was, I was amazed to hear कि हैदराबाद का एक पब्लिक स्कूल था जिसमें हाई स्कूल की एनिवर्सरी के अंदर दुनिया के तीन बड़े लीडर वहां गए थे, तीनों के तीनों इंडियन निजात थे, तीनों की तीनों की तालीम जो थी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी थी, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से थे माइक्रोसॉफ्ट, गूगल और Ajay Banga for World Bank, same high school Hyderabad. और मेरे जैसा बंदा बात करे तो कहते हैं ये का एजेंट बोल रहा है। मैं तालीम की तुम्हें बात करता हूं, तुम्हें नेशनलिज्म की बात बताता हूं, तो तुम कहते हो तुम भारत किसी और, मैं चलो उसका प्राइम मिनिस्टर हांगकांग का जो प्राइम मिनिस्टर ली था उसका ले लो मिसाल आप, कि दो दुनिया में कौमें किस तरह बनती। लेकिन चीमा साहब उसमें इसमें मैं मुबारकबाद दूंगा, बहुत जरूरी है, अच्छा हुआ है। और साथ ही इस पे मैं ये भी बताना चाहूंगा कि आपने जिस तरह बताया कि एमेनुअल मैक्रां आ रहे हैं जनवरी 6 इंडिया रिपब्लिक डे के ऊपर, यहाँ पे यह भी बताना चाहूंगा, दुनिया के अंदर ये ये इनविटेशन पहले हमारे बुजुर्ग जो प्रेसिडेंट हैं उनके लिए भी थी। एक अफवाह उड़ी थी कि शायद वो भी जाएं, लेकिन उनको ओबामा ने कहा होगा नहीं शायद आप ना जाएं, क्योंकि चूंकि इस वक्त गवर्नमेंट तो ओबामा साहब चला रहे हैं और ये जमहूरियत के ऊपर एक तमाचा है कि एक इंसान का बारहवां साल है उसकी प्रेसिडेंसी का आज। और यहाँ पे ये भी अफवाहें उड़ रही हैं कि अब उसकी वाइफ शायद डोनाल्ड ट्रंप साहब के मुकाबले पे आ जाए, मिशेल ओबामा। तो ये दुनिया में हिस्ट्री होगी कि एक एक इंसान ने अमेरिका को 20 साल रूल किया है, ये हिस्ट्री होगी। और मैं समझता हूं इस 20 साल के बाद अमेरिका बिल्कुल इस, इस जगह पे आ जाएगा कि ना बॉर्डर होंगे, ना जहाज होंगे, ना गाड़ियां होंगी, कौम गधों पर होगी और साइकिलों पर होगी, क्योंकि ये इनका इरादा है फासल फ्यूल को बंद कर देना, गाड़ियां बंद कर देनी, बैन कर देनी गाड़ियां। हमारी जिस स्टेट में मैं यहां बैठा हूं, हमारे प्रेसिडेंट साहब, जो हमारे जो गवर्नर है, उसने यहाँ पे एक बिल पेश कर पास करा दिया है कि 2030 के बाद यहाँ पे फासल पेट्रोल वाली गाड़ी इस स्टेट में नहीं बिकेगी। गाड़ियां भी बंद, हवाई जहाज भी बंद, सिर्फ government operated train and cycles and खोते, ये हमारा सोर्स ऑफ जो होगा ट्रांसपोर्टेशन। तो you can predict our future. तो यहां से सारा बिजनेस तो चला जाएगा दुनिया में, और उसमें सबसे ज्यादा बिजनेस कहां जाएगा मैं बता रहा हूं आपको। पहले नंबर पे इंडिया, दूसरा नंबर चाइना। चाइना इनके पास फिर भी अभी गुजारा नहीं है। और दूसरा मैं ये बता रहा हूं, चाइना भी स्ट्रगल कर रहा है बिजनेस के लिए। प्रेसिडेंट शी अमेरिका में आए, उनकी यहां मौजूदगी के, के दौरान ही प्रेसिडेंट जो हमारे बुजुर्ग प्रेसिडेंट बाइडेन है, उनके उन्होंने उनके मुंह पे थप्पड़ मारा, लेकिन वो चुप करके चले। इन्होंने उनको कहा था डिक्टेटर है अभी, he was still on American soil, तो वो हंस के निकल गए यहां से। उन्होंने कहा जब दफा करो तो इनका तो कोई फ्यूचर नहीं है, मैंने तो मैं तो चाइना का लीडर हूं, मैंने तो कौम को जवाब देना है। उन्होंने कैलिफोर्निया में जो बिलियनर्स की उन्होंने बिलियनर्स जो अमेरिकन थे उनको इकट्ठा करके मिलियनर्स जो थे उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट की please come back to China again, we love to have you. और ये हमारा जो उधर बादशाह आदमी है ये कहता है ये डिक्टेटर है, तो भी उसको बुलाने की क्या जरूरत थी अगर डिक्टेटर है तो। लेकिन चीमा साहब इस वक्त आज की मैं इंटरेस्टिंग बात बल्कि इस पे एक और मैं करना चाहूंगा, मैंने आज इस पे ट्वीट भी किया है, और क्योंकि उस पे कल जो पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया है ईरान की तरफ, चीमा साहब उस पे प्रेसिडेंट बाइडन से क्वेश्चन किया है किसी जर्नलिस्ट ने, उन्होंने कहा जी आप क्या कहेंगे? उन्होंने कहा जी मैं देखें ये इस चीज का प्रूफ है कि ईरान को उनके उस रीजन में कोई भी पसंद नहीं करता। बड़ी खुशी का इजहार किया उन्होंने। अब खुश क्यों है मैं बताता हूं। खुद लड़ा नहीं जाता, खुद हिला नहीं जाता, खुद लाचार हैं, बीमार हैं। रशिया यूक्रेन को कहते हैं तुम रशिया के गले पड़ जाओ, इंडिया को कहते हो तुम चाइना के गले पड़ जाओ, पाकिस्तान को कहते हो तुम ईरान के गले पड़ जाओ। तो तुम्हारी जंगें कोई और लड़े हैं अब।
How dare you expect that thing? खुद तुम जिस तरीके से भागे हो, वो कहते हैं ना जूतियां छोड़ के भागे हो अफगानिस्तान से रात के अंधेरे में, तो तुम अब कहते हो दुनिया तुम्हारे बदले ले अब, तो ये पॉसिबल नहीं है। आ, कल इसका रिएक्शन ये था। दूसरा मैं वापस उसी टॉपिक पे आना चाहता हूँ चीमा साहब कि अब जी जो मैक्रों है उनका तीसरा दौरा है भारत का, ये पहला दौरा नहीं है। और उनके जो रेसिप्रोकल रिलेशनशिप है एक दूसरे के साथ, मैं यहां मेंशन करना चाहूंगा कि मोदी साहब चीफ गेस्ट थे उनके नेशनल डे के ऊपर जुलाई में, और सबसे बड़ी बात यह थी कि वहां पे 241, इससे ज्यादा 300 के करीब लोग जो थे भारत से जाके इन्होंने वहां गए थे और इन्होंने धुन बजाई थी सारे जहां से अच्छा है।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह साजिद तारड़ साहब के व्यूज और उनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे उन्होंने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में। तो अगर हम बात करें राफेल जहाजों की, तो ऑलरेडी राफेल जहाज जो है वो तकनीकी मामले से बहुत ही ज्यादा एडवांस हैं, जिसे देखकर पहली पाकिस्तानियों की नींद उड़ी हुई थी और अब भारत और ज्यादा राफेल जहाज खरीदने वाला है, क्योंकि भारत के जो रिश्ते हैं फ्रांस से वो बहुत ही ज्यादा अच्छे और मजबूत हैं, क्योंकि जो मैक्रों प्रेसिडेंट हैं वो मोदी जी के काफी अच्छे मित्र माने जाते हैं। और दूसरी ओर जो बेंगलुरु में सबसे बड़ा बोइंग का ऑफिस बनने जा रहा है, जो लगभग 43 एकड़ में बनेगा और सैकड़ों इंजीनियर्स उसमें काम करेंगे, लगभग 3000 इंजीनियर्स भारत के उसमें काम करेंगे। तो ये भारत के लिए एक बड़ी उपलब्धि है, जो ना सिर्फ भारत की एविएशन इंडस्ट्री बल्कि भारत की जो डिफेंस है उसको भी और ज्यादा मजबूत करेगा। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।